नमस्कार दोस्तों, ipl का चौबीसवां match Mumbai Indians versus Royal Challengers Bangalore के बीच में खेला गया। विकेट कीपर क्विंटन डिकॉक के नाबाद सत्तर रन के दम पर मौजूदा चैंपियन इंडियन मुंबई इंडियन ने ipl 2021 के चौबीसवें मैच में राजस्थान रॉयल्स को सात विकेट से हरा दिया। राजस्थान की ओर से रखे गए एक सौ बहत्तर रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी मुंबई की टीम ने 18.3 ओवर में ही तीन विकेट पर जीत दर्ज कर ली। दोस्तों, हम आप लोगों को बता दें कि मुंबई इंडियंस के कप्तान Rohit sharma ने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। मुंबई की टीम में एक बदलाव किया गया था। ईशान किशन के स्थान पर नाथन कोल्टर नाइल को शामिल किया गया था। कुणाल पांड्या ने उनतालीस रन बनाए, शानदार लय में दिख रहे थे आज कुणाल पांड्या। मुस्तफिजुर रहमान ने बोल्ड कर डीकॉक के साथ खतरनाक हो रही इस साझेदारी को तोड़ा। कुणाल ने 26 गेंदों में दो चौके और दो छक्के की मदद से उनतालीस रन बनाए। मॉरिस और सूर्य कुमार को भी जो है, मॉरिस ने जो है सूर्य कुमार को भेजा पवेलियन। मुंबई ने रोहित को विकेट, रोहित का विकेट जब गिरा तो उस टाइम रोहित सत्रह गेंदों में चौदह रन बना करके खेल रहे थे। रोहित जब आउट हुए तो उस समय मुंबई का कुल स्कोर था उनचास रन। तो दोस्तों, ये थे मैच से जुड़ी हुई कुछ विशेष जानकारियाँ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और वीडियो समझ में ज़रूर आया होगा। दोस्तों, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप ipl से संबंधित न्यूज़ देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो हाईलाइट मैच भी हमारे चैनल से आते रहते हैं। तो अगला वीडियो जो है हाईलाइट का आएगा थोड़ी ही देर में, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल से जुड़ जाएं ताकि कोई भी नया वीडियो अगर अपलोड किया जाए तो वो आप तक मिल जाए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, एक बार और बताना चाहूँगा मैं कि राजस्थान रॉयल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए चार विकेट पर एक सौ इकहत्तर रन बनाए। जवाब में मुंबई इंडियंस ने अट्ठारह दशमलव तीन ओवर में तीन विकेट पर जीत दर्ज करने में सफल रही। तो ये था चौबीसवें मैच के बारे में। पच्चीसवें मैच खेला जा रहा है, उसके बारे में भी मैं जानकारी लाऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।